चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की भी tech news and this is the last tech news of this week, लेकिन जबरदस्त है, बहुत ज्यादा जबरदस्त है। ध्यान से पूरी Tech News देखिएगा। लेकिन Tech News का सिलसिला चालू करने से पहले दोस्तों, अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं। एंड आज का जो वीडियो है it is about the best laptop, laptop नहीं भाई, tablet of 2020, Android tablet, Android tablet, जी हाँ, that is also important. गलत क्यों कर रहा हूं मैं, बात कर रहा हूं Samsung Galaxy Tab S7 Plus के बारे में। जी हाँ, उसका अनबॉक्सिंग फर्स्ट इंप्रेशंस किया हुआ है, जरूर जाके देखिएगा। It's a very very interesting device. Yes, अब बात करते हैं पोल के बारे में। PUBG ban होने के पहले कितने लोग PUBG खेलते थे ये हमने जाना ही नहीं। मुझे लगा था एटलीस्ट 60-70% खेलते होंगे, नहीं दोस्तों, ओनली 46% लोग खेलते थे एंड 54% लोग कहते हैं नहीं हमने PUBG खेला ही नहीं है। क्या बात है, I am very happy. इसका मतलब विड्रॉल सिम्टम्स जो है बहुत कम लोगों को हो रहे हैं अभी, क्योंकि सोचिए सालों साल दिन में तीन तीन चार चार घंटे आप खेलते हो तो क्या होगा। और दोस्तों ये जो पहली खबर है ये भी PUBG के बारे में नहीं, ये फौजी के बारे में है। यस yes, आज दोस्तों एक वीडियो किया हुआ है मैंने, सब कुछ बताया हुआ है आपको फौजी के बारे में, बट ये अक्टूबर एंड तक आ रहा है। And to be honest with you, मुझे नहीं लगता है ये एक PUBG ऑल्टरनेटिव है। आज उनके सीईओ का जो इंटरव्यू आया उसमें उन्होंने बताया कि ये शूटर गेम है, मल्टीप्लेयर मोड, वो सब बैटल रॉयल, ये सब मोड्स बाद में आएंगे, लेकिन अभी जाके देखिए वो वीडियो, सब कुछ बता दिया। और दोस्तों दूसरा जो ऐप बैन हुआ है TikTok, उसके रेवेन्यूज नीचे गिर गए हैं। Yes, it has fallen down by some 15%। अभी जो रिपोर्ट आया एक महीने पहले बैन हुआ था ये, तो पंद्रह, फोर्टीन या 15% से उनके रेवेन्यूज डाउन हो गए। यूएस के भी उनके रेवेन्यूज बहुत डाउन हो गए। लेकिन दोस्तों TikTok ये ऐप मेजॉरिटी ऑफ उनका जो रेवेन्यू है 85% वो आता है चाइना से। तो इधर उधर बैन हुआ फिर भी कोई टेंशन नहीं, चाइना में वो रहेगा हमेशा के लिए। वैसे दोस्तों एक छोटा सा रिमाइंडर, हर रोज के जैसे Tech News अच्छी लग रही है लाइक जरूर कीजिएगा, अच्छी नहीं लगती है पूरी देखिए, लेकिन एक घंटे के अंदर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वैसे दोस्तों कल या परसों जियो के प्लान्स आ गए, अच्छे प्लान है, ये ब्रॉडबैंड प्लान है, 100 Mbps, 300 Mbps वगैरह अनलिमिटेड प्लान्स। उसकी वजह से एयरटेल ने अब क्या कर दिया है, एयरटेल ने उनका जो FUP होता है वो निकाल दिया है, सभी प्लान्स अनलिमिटेड कर दिए। That's a big thing. तो अगर आपके पास एयरटेल ब्रॉडबैंड है सो गो एंजॉय डेटा, जितना चाहिए उतना यूज कीजिए। और दोस्तों OnePlus Clover, ये, ये जो है बेसिकली बजट OnePlus का जो फोन है, कुछ दिनों पहले इसकी खबर आई थी कि ये Qualcomm Snapdragon 460 इस प्रोसेसर पे होगा, और वैसे ही हुआ, गीक बेंच पे आज लिस्ट हो गया है। It is on Qualcomm Snapdragon 460, साथ में फोर जीबी रैम है, सिक्सटी फोर जीबी स्टोरेज वगैरह है। सो एंड्रॉइड 10 पे है, अच्छी बात है। तो प्राइस देखनी होगी क्या है, लेकिन ये यूएस में लॉन्च हो रहा है, इंडिया में नहीं। I don't know, it might come to India as well, I really don't know right now.
और दोस्तों गूगल के पिक्सल 4a 5G और पिक्सल 5 इसके लॉन्च डेट्स आ गए हैं सितंबर 25। ऑफिशियली गूगल ने कुछ नहीं कहा है दोस्तों, लेकिन स्ट्रॉन्ग रूमर्स हैं कि सितंबर 25 को लॉन्च होने वाला है। इंडिया में अभी तक पिक्सल 4a भी नहीं आया है, four five G, four A five G जो है वो तो छोड़ दीजिए, कब आने वाला है इंडिया में 4a? We are waiting for it. दोस्तों गैलेक्सी Z Fold 2 की प्राइस आ गई है and it is on expected lines. अगर आप सोच रहे थे सस्ता होने वाला है, नहीं, in fact it is slightly expensive than previous generation. One lakh seventy five thousand nine hundred ninety nine या फिर one lakh seventy six thousand nine hundred ninety nine, इसका मतलब वन, वन पॉइंट सेवन सिक्स या वन पॉइंट सेवन सेवन लाख इसकी प्राइस होने वाली है। जी हाँ, ये लाख का है। कौन लेते हैं ये phones? I mean I really want to know. हमारे जैसे रिव्यू के लिए लेंगे वो बात अलग है, लेकिन यूज करने के लिए पौने दो लाख का फोन, दैट्स एब्सोल्युटली क्रेजी। दोस्तों realme 5, 5S, 5i, C11 इनके अपडेट्स अभी जो सितंबर के अपडेट्स हैं वो आ गए हैं, तो जाइए अगर आपके पास इनमें से कोई भी एक फ़ोन होगा तो अपडेट कीजिए। सिक्योरिटी पैच अपडेट्स भी हैं और कुछ दूसरे अपडेट्स भी हैं फ़ोन अच्छा करने के लिए, ऑप्टिमाइज करने के लिए। Go and download it and take have fun, take नहीं have fun. और दोस्तों Redmi Note 10 के इमेजेस, बैक के इमेजेस आ गए हैं और कुछ अलग कैमरा सिस्टम जो है थोड़ा अलग लग रहा है। वैसे कह दूं कि ट्रिपल कैमरा सिस्टम लग रहा है और राउंड है, उसका जो बाहर का शेप है वो राउंड है, अंदर स्क्वायरिश डिजाइन है, ओरियो शेप्ड के जैसे कैमराज हैं। हम्म, वेरी इंटरेस्टिंग। वैसे पंच होल भी दिख रहा है लेफ्ट हैंड साइड में ऊपर की तरफ। सो इतना तो पता चल रहा है, अब देखेंगे आने के बाद, सब कुछ तो आ गया है, क्या आना है। जी हाँ, 800 डायमेंसिटी प्रोसेसर भी होने वाले हैं, वो भी पता है। और हाँ दोस्तों, इसी फोन का वाइबो के ऊपर टीजर वीडियो भी आ गया है, उसके ऊपर से पता चल रहा है आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले होने वाला है इसके अंदर। एंड yes, side mounted fingerprint sensor, not very different. इस टाइम भी एमोलेड नहीं आने वाला है नोट सीरीज में, and that's, that's really sad, क्योंकि रियलमी ने उनके 7 नंबर सीरीज में 7 प्रो में लेके आ गए हैं एमोलेड। It's time note में भी आ जाए Redmi Note series में। और दोस्तों जैसे मैंने कल बताया था आपको, जी हाँ, POCO M2 का और एक टीजर आ गया है, क्वाड कैमरास दिख रहे हैं उसके अंदर एंड क्लियरली नीचे की तरफ फिंगरप्रिंट सेंसर है, exactly like Redmi 9 Prime। तो essentially Redmi 9 Prime, uh, three G B, four G B variant है और ये जो है POCO M2 is going to be six G B variant. मुझे, मुझे एक बात में तो समझ में आ जाएगी कि भाई बाहर लॉन्च हुआ है Redmi का फोन, इधर नहीं आया, उसको रिब्रांड करके आप पोको का फोन लेके आ रहे हो, लेकिन इधर Redmi 9 है, फोर जी बी वेरिएंट है, सिर्फ एक वेरिएंट चेंज के लिए आपने पूरा नाम चेंज कर दिया, ब्रांड चेंज कर दिया। I really don't know, I don't understand this. और दोस्तों POCO X3, thankfully this is not rebranded, this is a original phone जो पोको ने बनाया हुआ है। मतलब पोको F1 के बाद में पहला फोन पोको की तरफ जो, जो आ रहा है यूनिक फोन, वो है पोको X3। और ये ग्लोबल लॉन्च होने वाला दोस्तों, उधर उसकी प्राइस आ गई है यूएसडी में, यस दिख रही है, डायरेक्टली नहीं बताई है बट, uh, क्लूज वगैरह डाले हुए हैं उसके अंदर दिख रही है। $229 प्राइस आई हुई है।
Which I think is decent. इसका मतलब अगर कन्वर्ट करते हो तो सत्रह अठारह हजार में ये फोन आने वाला है। Now let it come, उसके बाद में ऑब्वियसली आपको सब कुछ बताएंगे। In fact Monday Tuesday you will come to know everything about it. चलिए दोस्तों, Tech News होती है खत्म, वक्त होता है Trakin Tech ट्रेजर हंट का, साथ में आपको हमें बताने का कि सबसे अच्छी Tech News कौन सी लगी। तो पहले बताइए हमें टाइम स्टैम्प के साथ, और आज की Tech News में इधर उधर आजू बाजू अगर कुछ दिखा तो जाइए कमेंट सेक्शन में हैशटैग टी टी डी एच डालिए, टाइम स्टैम्प डालिए, स्पेसिफिकली में हमें बताइए आपने क्या देखा, साथ में Tech News बताइए, और अगर आप सही हो तो आप जीत पाओगे पेटीएम का गिफ्ट वाउचर। और कल के हमारे पेटीएम गिफ्ट वाउचर के विनर है साई सौरभ दास। कंग्रेचुलेशन साई जी, भेजिए आपका पेटीएम का मोबाइल नंबर, हम भेज देंगे आपको आपका Paytm gift voucher. And now time for the most important segment of this tech news, आपका नाम लेने का, हमारे सुपरस्टार्स का नाम लेने का। कल के हमारे तीन सुपरस्टार फीचर कमेंटर्स हैं, चिराग परमार, विकी बधिए, Shreshtha Garg. Congratulations, lovely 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 comments दोस्तों। ऐसे ही रोज कमेंट्स करते रहिए, ऐसे ही रोज मैं आपके कमेंट्स पढ़ता रहूंगा, ऐसे ही आपका नाम लेता रहूंगा। चलिए दोस्तों, आज की हमारी Trakin Tech news episode number 823 खत्म होती है इधर ही। अच्छी लगी लाइक जरूर कीजिएगा, अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब नहीं किया वो कर दिया, शेयरिंग करना आपके हाथ में, रिमाइंड करना मेरे हाथ में। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep tracking and stay safe.